हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips and blog में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं रक्षाबंधन स्पेशल बिना गैस जलाए घर के सामानों से स्वादिष्ट मुँह में घुल जाने वाले मिठाई की रेसिपी। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें। अगर चैनल में नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। प्लीज़ फ्रेंड, वीडियो को वॉच करने के बाद वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आप लोग लाइक नहीं करते हैं, लाइक करना भूल जाते हैं। तो फ्रेंड, आपके एक लाइक से हमारा मनोबल बढ़ता है और हम और भी नए नए रेसिपी लाते रहेंगे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मिठाई बनाने के लिए हम आधा कटोरी चीनी लिए हैं। इसको मिक्सी के पॉट में डाल देंगे, बारीक पीस लेना है। इस तरीके से आप देख सकते हैं फ्रेंड, हम इसको बारीक पीस लिए हैं। तो अब छन्नी की सहायता से छान लेंगे ताकि इसमें जो भी मोटे कण होंगे चीनी का तो अच्छी तरह से छन जाएगा। इस तरीके से तो आप देख सकते हैं मोटे कण जो था उसको हम हटा लेंगे। अब हम इसमें जितना चीनी यूज किए हैं आधा कटोरी, तो आधा कटोरी हम ताज़ी फ्रेश मलाई यूज करेंगे। तो अब हम चम्मच की सहायता से चीनी और मलाई को अच्छी तरह से मिलाएंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं चीनी और मलाई को फेंट कर एकदम क्रीमी टेक्सचर में ला लिए हैं, आप देख सकते हैं स्मूथ हो गया है। तो अब हम इसमें मुरमुरे यूज करेंगे इस मिठाई को बनाने में फ्रेंड। एकदम सस्ता और स्वादिष्ट मिठाई है। तो हम दो कटोरी मुरमुरे यूज करेंगे। मुरमुरे के साथ हम दस काजू डाले हैं, तो उसको भी बारीक अच्छी तरह से पीस लेना है। इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो चलिए मुरमुरे को भी छान लेंगे। तो एक कटोरी मुरमुरे के हम पीस लिए थे फ्रेंड। मेरा मिक्सी का पोट छोटा था तो दोबारा हम दूसरे कटोरी को भी पीस लेते हैं उसी तरह से आप देख सकते हैं। तो हम दोनों ही कटोरी का मुरमुरे पीस कर तैयार कर लिए हैं। तो अच्छी तरह से छान लेंगे। तो छानने के बाद मोटे कण जो था उसको हटा लेंगे।
मुरमुरे और काजू को भी पीस लिए थे। तो चार चम्मच कोकोनट पाउडर डालेंगे, इससे हमारे मिठाई में अच्छे टेस्ट आएँगे। वन टीस्पून इलायची का पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास इलायची पाउडर ना हो फ्रेंड तो चीनी के साथ चार पाँच इलायची को पीस लें। तो अब हम थोड़ा थोड़ा करके मुरमुरे जो पीसे थे उसको डाल लेंगे। मिठाई को और भी स्वादिष्ट मुँह में घुल जाने वाले बनाने के लिए आधा कटोरी मिल्क पाउडर यूज़ करेंगे। आप कोई भी ब्रांड का मिल्क पाउडर ले सकते हैं तो अच्छी तरह से मिला लेंगे। चम्मच से अच्छी तरह से नहीं मिल रहा है फ्रेंड तो हाथ से एकदम डो जैसा तैयार कर लेना है। इसमें बिल्कुल भी दूध का यूज़ नहीं करना है, ये मलाई से ही अच्छी तरह से डो फॉर्म में आ जाएगा फ्रेंड। अगर आपका डो ज़्यादा लूज लगेगा तो आप थोड़ा मुरमुरा और भी पीस के डाल सकते हैं। लेकिन हम इसमें बिल्कुल भी कुछ अलग से यूज़ नहीं किए हैं, जो बताए थे उतना ही यूज़ किए हैं। तो हमारा डो परफेक्ट तैयार हो गया है मिठाई का। तो चलिए सेट करने के लिए हम एक प्लेट लिए हैं। अगर आपके पास कोई मिठाई का डब्बा हो तो वो भी ले सकते हैं। तो इसमें हम घी लगा लिए हैं प्लेट में। कुछ कटा हुआ ड्राई फ्रूट इस तरीके से डाल देंगे। इससे क्या होगा कि हमारी मिठाई देखने में डिलीशियस दिखेंगे और स्वादिष्ट भी लगेगा फ्रेंड। काजू, बादाम, पिस्ता जो भी आपको पसंद हो ड्राई फ्रूट वो डाल सकते हैं। तो प्लेट में इस तरीके से ड्राई फ्रूट को फैला देना है घी लगाने के बाद। उसके बाद मिठाई को सेट करेंगे इस तरीके से दबाते हुए। आप देख सकते हैं कितना क्रीमी टेक्सचर में हमारे मिठाई का डो दिख रहा है फ्रेंड। एकदम डिलीशियस ये मिठाई बनकर तैयार होता है। झटपट दस मिनट के अंदर में ये बनकर तैयार हो जाता है बिना गैस जलाए। तो आप इस रक्षाबंधन में ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें फ्रेंड। कोई भी त्यौहार में आप इस मिठाई को बना सकते हैं कम बजट पे, एकदम आसानी से बन भी जाता है, मेहनत भी बहुत कम है। तो इसको अच्छी तरह से दबाते हुए सेट कर लेना है। हाथ से, चम्मच से, किसी से भी अच्छी तरह से ये सेट हो जाता है आसानी से। तो 10 मिनट फ्रिज में रेस्ट के लिए रख देंगे। 10 मिनट हो गया है रेस्ट किए हुए। तो आप अपने मन पसंद अनुसार शेप में काट लेना है, छोटे बड़े जैसे भी आपको पसंद हो उस तरीके से इस मिठाई को काट सकते हैं आप। तो हम इस तरीके से काट रहे हैं, आप देख सकते हैं फ्रेंड।
एकदम आसानी से कट जाता है। ये मिठाई बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार होता है। अगर आप अपने भाई को इस रक्षाबंधन में इस मिठाई को खिलाएँगे फ्रेंड तो वो बिल्कुल भी नहीं पहचान पाएँगे कि ये मुरमुरे का मिठाई है। मुरमुरा से भी इतना स्वादिष्ट मिठाई बन सकता है। किसी को भी नहीं पता होगा फ्रेंड। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने भाइयों को ज़रूर खिलाइए रक्षाबंधन में। तो भाई आपके तारीफ़ों के फूल बरसाएँगे आपकी मिठाई खाकर। तो चलिए निकाल लेते हैं। चाकू की सहायता से इस तरीके से देख सकते हैं फ्रेंड, बिल्कुल भी नहीं चिपका है, एकदम आसानी से हमारा ये मिठाई निकल रहा है। एकदम डिलीशियस बनकर तैयार हुआ है। तो सारे ही मिठाई को निकाल लेना है अलग प्लेट में। आप चाहे तो इसको और छोटे पीसेस में काट सकते हैं। वाह, आप देख सकते हैं एकदम मावा के टेक्सचर वाले मिठाई बनकर तैयार हुआ है मुरमुरे से। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, हम सारे मिठाई को निकाल लिए हैं प्लेट में। कितना अच्छा इसका लुक आया है। बिना मावा का, बिना चाशनी का ये स्वादिष्ट, बिना गैस जलाए, विदाउट फायर कुकिंग, डिलीशियस मुंह में घुल जाने वाले मिठाई तैयार है फ्रेंड। तो हम आपको एक मिठाई तोड़कर दिखा रहे हैं। इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस है। एकदम मावा के जैसा मुंह में घुल जाने वाले मिठाई बनकर तैयार हुआ है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।